जय हिंद साथियों, आज के इस क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज के इस वीडियो में सीएसबीसी द्वारा Bihar police, Bihar excise constable, Bihar fireman, forest guard इन सभी परीक्षाओं में 2010 से लेकर 2023 तक में जितने भी ज्योग्राफी के प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को कवर करने वाले हैं और 100% निश्चित रूप से यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे। तो सेशन आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा, इसलिए आप सभी पूरा सेशन को ध्यानपूर्वक देखें। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भारत में किस नदी का बेसिन क्षेत्र अधिक है? यहाँ पे बेसिन होगा। चलिए आप सभी फटाफट से आंसर बताइए। और देखिए प्रत्येक स्टूडेंट को नीचे लाइव चैट में अपना अपना आंसर बताना है ताकि आप सभी का प्रॉपर तरीके से रिवीजन भी हो सके। तो देखिए भारत में किस नदी का बेसिन क्षेत्र अधिक है? तो यहाँ पर सही जवाब है गंगा। तो ए ऑप्शन जो ही बच्चे बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है गंगा। और देखिए गंगा, ब्रह्मपुत्रा और सिंधु से मिलकर बना है उत्तर भारत का विशाल मैदान। तो पूछा जा सकता है उत्तर भारत का विशाल मैदान किससे बना है? तो सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्रा का मैदान से बना है उत्तर भारत का विशाल मैदान। और इस मैदान में जलोढ़ मिट्टी का सबसे अधिक विस्तार है, ध्यान रखेंगे। तो यहाँ से प्रश्न बनेगा कि भारत में सबसे अधिक किस मिट्टी का विस्तार है? तो याद रखिएगा जलोढ़ मिट्टी का। आइए दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन हिमानी तथा उनकी स्थिति सुमेलित नहीं है? बिल्कुल टॉप लेवल का प्रश्न है, आंसर बताइए। तो देखिए गंगोत्री की बात करें उत्तराखंड, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। गंगोत्री जो है उत्तराखंड से गंगा नदी निकलती है, ध्यान रखेंगे। जेमू की बात करें तो ये जेमू हिमानी हिमाचल प्रदेश में स्थित नहीं है, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि जेमू हिमानी जो है कंचनजंगा पर्वत से संबंधित है और ये सिक्किम राज्य में अवस्थित है। बाकी गंगोत्री उत्तराखंड, चेमायुंगडुंग तिब्बत, सियाचिन काराकोरम, ये सभी बिल्कुल सही है। तो आंसर क्या होगा हमारा? B option. तीसरा प्रश्न है, भूगर्भिक समय मापक्रम का सबसे प्राचीन खंड क्या है? यहाँ पे मापक्रम होगा। चलिए आंसर बताइए, बिल्कुल एक नंबर का प्रश्न है। तो देखिए भूगर्भिक समय मापक्रम का सबसे प्राचीन खंड की बात करें तो आद्य कल्प शैल समूह है, जो कि बी ऑप्शन में दिया हुआ है, ध्यान रखेंगे आद्य कल्प शैल समूह। आगे देखिए 9 डिग्री चैनल अवस्थित है। चलिए आप सभी चौथे प्रश्न के लिए आंसर बताएंगे और यहाँ पर आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर बताना है।
तो देखिए यहाँ पर चौथे प्रश्न का सही जवाब है बी ऑप्शन लक्षद्वीप में। देखिए ऐसे तो 9 डिग्री चैनल ये लक्षद्वीप और मिनिकॉय के मध्य स्थित है, लेकिन ऑप्शन में सिर्फ लक्षद्वीप दिया गया है, तो आंसर हमारा क्या होगा? लक्षद्वीप। और 10 डिग्री चैनल की बात करें तो ये अंडमान और निकोबार के मध्य है। 8 डिग्री चैनल ये मालदीव और मिनिकॉय के मध्य अवस्थित है, सभी को ध्यान रखें। और यहाँ पर देख सकते हैं बिहार पुलिस 2023 के लिए इस चैनल पर जितने भी क्लास चल रहे हैं सभी का क्लास टाइमिंग दिया हुआ है। तो जितने भी नए अभ्यर्थी पहली बार आए हैं आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और ये 7:30 बजे की क्लास आपको मेरे दूसरे चैनल पर मिलेगा, दिवाकर स्टडी आईक्यू चैनल पर। सभी क्लास के पीडीएफ और जितने भी इम्पोर्टेंट नोट्स होते हैं टेलीग्राम पर दिए जाते हैं। आगे देखिए, सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी पर पहुंचने में कितना समय लगता है? बहुत ही सिंपल प्रश्न है और इस प्रश्न का आंसर आप सभी को नीचे कमेंट करके बताना है। मैं सभी के आंसर को चेक करूंगा। डी ऑप्शन में है 8 मिनट 20 सेकंड। आगे देखिए, कर्क रेखा भारत के निम्नलिखित प्रांतों में किससे होकर नहीं गुजरती है? जैसे कि आप सभी जानते हैं कर्क रेखा भारत के 8 राज्यों से होकर गुजरती है। कौन-कौन से राज्य हैं? राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। जिसमें से आपका क्या नहीं आता है तो उत्तर प्रदेश। यहाँ पे बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। आगे देखिए, निम्नलिखित नदियों में से किस एक से कुरनूल कुडप्पा नहर निकाली गई है? बिल्कुल यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे, इसलिए पूरा सेशन को ध्यानपूर्वक देखें। तो यहाँ पर सातवें प्रश्न का आंसर क्या होगा? तो याद रखिएगा कुडप्पा नहर जो है ये निकाली गई है पेन्नरू नदी से। तो बी ऑप्शन जो ही बच्चे बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, पेन्नेरू नदी से कुरनूल कुडप्पा नहर निकाली गई है। आगे देखिए, सूर्य से निकटतम ग्रह कौन सा है? और इस प्रैक्टिस सेट में आपके जितने भी प्रश्न सही होंगे आपको सेशन के लास्ट में कमेंट करके जरूर बताना है। तो सूर्य से सबसे निकटतम ग्रह आप सभी जानते हैं बुध है और पृथ्वी से सबसे निकटतम शुक्र है। आगे देखिए, वायुमंडलीय संरचना में निम्नलिखित में से किस गैस का सर्वाधिक भाग है? तो बहुत ही सिंपल प्रश्न है, इसका आंसर क्या होगा? नाइट्रोजन। इसकी प्रतिशत मात्रा की बात करें तो ये वायुमंडल में लगभग 78% के आसपास है। उसके बाद ऑक्सीजन का स्थान है जो कि लगभग 21% है। फिर कार्बन डाइऑक्साइड है 0.03%, ध्यान रखेंगे। और एक प्रश्न यहाँ से बनता है कि वायुमंडल में कौन सी अक्रिय गैस सबसे अधिक मात्रा में होती है? तो याद रखिएगा आर्गन। प्रतिशत मात्रा की बात करें तो 0.93%। और वायुमंडल में कौन सी अक्रिय गैस नहीं पाई जाती है? तो रेडॉन को छोड़कर सभी अक्रिय गैस पाई जाती है, तो ध्यान रखेंगे।
आगे देखिए, भारत की सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? बिल्कुल एक नंबर का प्रश्न है, आंसर बताइए। तो दोस्तों भारत की सबसे बड़ी खाड़ी ये कौन सी है? तो जो ही बच्चे बंगाल की खाड़ी बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है बंगाल की खाड़ी। और इसी बंगाल की खाड़ी में है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। ये भारत का मैप है नीचे साइड का, तो बंगाल की खाड़ी इधर है, अरब सागर इधर है। तो बंगाल की खाड़ी में यहाँ पर क्या है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह, नीचे हिंद महासागर है, इधर अरब सागर है। सभी को ध्यान रखेंगे। भूगोल शब्द का सर्वप्रथम प्रतिपादन किसने किया था? चलिए ग्यारह के लिए फटाफट से आंसर बताएंगे। भूगोल शब्द का प्रतिपादन सबसे पहले किसने किया था? तो यहाँ पर इस प्रश्न का आंसर जो भी बच्चे ऑप्शन बी बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है इरेटोस्थनीज ने। भूगोल में क्रमबद्ध उपागम खाली स्थान द्वारा परिवर्तित किया गया। तो देखिए भूगोल में क्रमबद्ध उपागम को अलेक्जेंडर वान हम्बोल्ट के द्वारा परिवर्तित किया गया, ध्यान रखेंगे। उलुंग किस्म की चाय कौन से देश में उत्पादित की जाती है? इस प्रश्न को अभी हमने रात आठ बजे की क्लास में एक्स्ट्रा फैक्ट में आपको बताया था और ये प्रश्न प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, देख सकते हैं। इसलिए आप सभी को बोलते हैं जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट बताते हैं ध्यानपूर्वक सुने, एग्जाम में प्रश्न बनेगा। और अगर आप लोग लिखना चाहें तो लिख लीजिए, जिससे आपका नोट्स तैयार होगा। तो उलुंग किस्म की चाय, आंसर क्या होगा फटाफट से बताइए। तो जो सुने होंगे बिल्कुल आराम से आंसर बता सकते हैं, ताइवान। आगे देखिए, निम्नलिखित में से जापान का महत्वपूर्ण सूती वस्त्र उत्पादन केंद्र कौन सा है? तो इसका सही जवाब है यह है ओसाका। ए ऑप्शन जो भी बच्चे बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। और ओसाका को जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है। भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद को कहा जाता है, उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर को और दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कोयम्बटूर को। सभी को ध्यान रखें। भारत की प्रमुख खाद्य फसल कौन सी है? तो दोस्तों भारत की प्रमुख खाद्य फसल की बात करें तो ये है चावल। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी उष्ण एवं शुष्क पवनें नहीं है? चलिए आंसर कीजिए। और जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है फटाफट से आप सभी सेशन को एक बार जरूर लाइक कर दें। तो कौन सी उष्ण एवं शुष्क पवनें नहीं है? तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? बोरा। सी ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है, ये शीतल पवने हैं। बाकी हरमट्टन, सिरोको, सामल ये सभी शुष्क पवने हैं।
केप ऑफ गुड होप को किसने खोजा? और दोस्तों इससे पहले हमने 2010 से लेकर 2023 तक में जितने भी इतिहास के प्रश्न पूछे गए थे सभी प्रश्नों को करा दिया गया है। उसका लिंक आपको यहाँ ऊपर शो हो रहा होगा, आप लोग क्लिक करके दे सकते हैं, या फिर उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और ऐसे भी प्लेलिस्ट भी बना हुआ है प्रीवियस ईयर प्रश्न का, जाकर आप लोग चेक कर लीजिए। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, केप ऑफ गुड होप को किसने खोजा? तो बार्थोलोम्यू डियाज ने। भारत की कौन सी नदी हीराकुंड बांध से संबंधित है? चलिए 18 के लिए आंसर बताइए फटाफट से। और इसमें हम प्रश्नों का ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि ये प्रैक्टिस सेट की क्लास नहीं है, ये हम प्रीवियस ईयर करा रहे हैं। तो भारत की कौन सी नदी हीराकुंड बांध से संबंधित है? याद रखिएगा महानदी से। दामोदर नदी कहाँ से निकलती है? देखिए दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है, पश्चिम बंगाल का। कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। तो दामोदर नदी कहाँ से निकलती है? छोटा नागपुर से, याद रखिएगा। भारत का प्रथम उर्वरक संयंत्र कहाँ लगा था? वीवीआई प्रश्न है, मार्क कीजिए। तो भारत का प्रथम उर्वरक संयंत्र लगा था सिंदरी में, बी ऑप्शन सही जवाब है। भारत का सबसे बड़ा तेल शोधक कारखाना कहाँ पर स्थित है? तो भारत का सबसे बड़ा तेल शोधक कारखाना पूछा जा रहा है, तो आंसर क्या होगा? जामनगर, गुजरात के जामनगर में है। सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर स्थित है? चलिए आप सभी फटाफट से आंसर बताइए। तो सरदार सरोवर परियोजना ये किस नदी पर है? तो याद रखिएगा नर्मदा नदी पर। कहाँ है? तो गुजरात में, ध्यान रखेंगे। एस्किमो का घर क्या कहलाता है? देख सकते हैं कितना सिंपल सिंपल प्रश्न पूछा गया है एग्जाम में। तो आप सभी जानते हैं एस्किमो का घर क्या कहलाता है, तो याद रखिएगा इग्लू, बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। और एस्किमो जो है कनाडा और ग्रीनलैंड में निवास करते हैं। सार्क का सबसे बड़ा देश कौन सा है? चलिए आंसर कीजिए। सार्क का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, तो South Asian Association for Regional Cooperation. इसकी स्थापना होती है 1985 में, याद रखिएगा। इसका हेडक्वार्टर है नेपाल की राजधानी काठमांडू में। और इसमें टोटल 8 सदस्य देश है, जिसमें सबसे बड़ा है भारत। आगे देखिए, प्रथम भारतीय उपग्रह छोड़ा गया, कब छोड़ा गया था यह भी बताना है।
तो ध्यान दीजिए, प्रथम भारतीय उपग्रह को छोड़ा गया था 1975 में और नाम क्या था? आर्यभट्ट। प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या को जनसंख्या क्या कहते हैं? जनसंख्या घनत्व कहते हैं, जनसंख्या प्रवास प्रतिशत या जन्म दर। तो बहुत ही सिंपल है, इसका आंसर क्या होगा? प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या को जनसंख्या घनत्व कहा जाता है। और 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व की बात करें तो बिहार राज्य में और सबसे कम अरुणाचल प्रदेश में। कश्मीर घाटी निम्नलिखित में से किन पर्वत श्रेणियों के बीच स्थित है? तो दोस्तों ये स्थित है पीर पंजाल और वृहत हिमालय के मध्य। बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो अभी हमने आपको बताया दामोदर को बंगाल का शोक, जबकि कोसी को बिहार का शोक। किस मिट्टी में कोशिका सबसे अधिक प्रभावशाली होती है? तो दोस्तों ये कौन सी मिट्टी है? ये है चिकनी मिट्टी। यहाँ पर ए ऑप्शन सही जवाब है। काली मिट्टी की बात करें तो उसका अन्य नाम है रेगुर मृदा और इस मिट्टी में सबसे अधिक कपास की खेती होती है, ध्यान रखेंगे। और इस मिट्टी का सबसे अधिक विस्तार है महाराष्ट्र गुजरात के क्षेत्रों में। स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का संबंध किसके विकास से है? तो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का संबंध जो है ये राजमार्ग के विकास से है, ध्यान रखेंगे। आगे देखिए, भारत में जैव विविधता के दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा तप्त स्थल में शामिल है? देखिए, विश्व जैव विविधता दिवस प्रत्येक वर्ष 22 मई को मनाया जाता है और जैव विविधता की दृष्टि से कौन सा तप्त स्थल में शामिल है? तो याद रखिएगा पश्चिमी घाट। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पे स्थानीय हवा के नाम है और स्थान दिया गया है। चिनूक की बात करें यूएसए बिल्कुल सही है। फोन कहाँ पर बहती है? आल्प्स पर्वत, ये सही है। सिरोको की बात करें तो ये कनाडा नहीं होगा, क्योंकि सिरोको जो है यह सहारा मरुस्थल से भूमध्य सागर की ओर बहने वाली गर्म हवा है। तो बाकी लू भारत ये सभी सही है। सी ऑप्शन हमारा सुमेलित नहीं है। कुलगाड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए कुलगाड़ी और कालगुर्ली ये दोनों ऑस्ट्रेलिया में है और प्रसिद्ध सोने की खाने हैं। तो आंसर क्या होगा? डी ऑप्शन सोना के लिए प्रसिद्ध है। भारत का सबसे अधिक लीची उत्पादक राज्य कौन सा है?
तो भारत का सबसे अधिक लीची उत्पादक राज्य अपना बिहार है, ध्यान रखेंगे। आगे देखिए, निम्नलिखित में से दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी बताना है। तो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुड़ी, जो कि अन्नामलाई पर्वत पर स्थित है। और दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है दोदाबेटा, और ये नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है। याद रखेंगे, गुरु शिखर ये अरावली पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है। निम्नलिखित में से जम्मू एवं कश्मीर में खारे पानी की झील कौन सी है? तो जम्मू कश्मीर में बताना है खारे पानी की झील। तो देखिए डल झील भी जम्मू में कश्मीर में है, वुलर भी है, लेकिन खारे पानी की झील कौन सी है? तो याद रखिएगा डल झील, ये खारे पानी की झील है, जबकि वुलर झील ये मीठे पानी की झील है। मयूरभंज खनिज क्षेत्र कहाँ स्थित है? तो ध्यान दीजिए मयूरभंज खनिज क्षेत्र ये उड़ीसा राज्य में स्थित है। हिंद महासागर में अमेरिकी नौसेना अड्डा स्थित है। देखिए ये सभी जो है हिंद महासागर में स्थित है, लेकिन इसमें से अमेरिकी नौसेना अड्डा कहाँ पर स्थित है? तो याद कर लीजिए डियागो गार्सिया में। सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी अफ्रीका महाद्वीप में स्थित नहीं है? तो दोस्तों ये नदी है हडसन नदी, ये यूएसए में बहती है और इसी नदी के किनारे बसा हुआ है न्यूयॉर्क शहर। याद रखेंगे न्यूयॉर्क शहर। लंदन किस नदी के किनारे बसा हुआ है? याद कर लीजिए टेम्स नदी के किनारे। नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है। निम्नलिखित में से किसका सही मेल नहीं है? तो यहाँ पे औद्योगिक क्षेत्र है और देश के नाम है। तो ओसाका जापान, अभी हमने आपको बताया ये तो सुमेलित है। लंकाशायर ब्रिटेन, ये भी सही है। सेलम भारत, ये भी सही है। बर्मिंघम फ्रांस में नहीं है, बर्मिंघम कहाँ पर है? तो ये ब्रिटेन में है। तो डी ऑप्शन जो है ये सुमेलित नहीं है। भारत के उत्तरी पश्चिमी भाग में शीतकालीन वर्षा मुख्य रूप से किस कारण से होती है? चलिए आंसर कीजिए फटाफट से।
तो उत्तरी पश्चिमी भाग में शीतकालीन वर्षा मुख्य रूप से किस कारण से होती है? याद रखिएगा पश्चिमी विक्षोभ से। और भारत में सबसे अधिक वर्षा पूछे किस मानसून से होती है? तो दक्षिण पश्चिम मानसून से। जनगणना 2011 के अनुसार निम्न राज्यों में से किसमें महिला साक्षरता प्रतिशत सर्वाधिक है? देखिए महिला साक्षरता प्रतिशत और पुरुष साक्षरता प्रतिशत दोनों सबसे अधिक है केरल में, सबसे कम बिहार में है, ध्यान रखेंगे। यूरोप के किस वैज्ञानिक ने खोजा कि पृथ्वी जो है सूर्य का चक्कर लगाती है? तो दोस्तों ये किसने खोजा? तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? याद रखिएगा कॉपरनिकस ने। ए ऑप्शन जो ही बच्चे बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। आप लोग कमेंट करके बताइए ग्रहों के गति का नियम किसने दिया था? दक्षिणी गोलार्ध में व्यापारिक पवनों की बहने की दिशा क्या है? तो दक्षिणी गोलार्ध देखिए जैसे ये हमारा है अर्थ, बीच से इसको काटेंगे तो ये है विषुवत यानी भूमध्य रेखा, ऊपर का हो गया उत्तरी गोलार्ध, नीचे दक्षिणी गोलार्ध। तो दक्षिणी गोलार्ध में यहाँ पर व्यापारिक पवनों की बहने की दिशा क्या है? तो उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व, याद कर लीजिए उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व ध्यान रखेंगे। और ये जो पृथ्वी है ये साढ़े तेईस डिग्री ये क्या है? कर्क रेखा है जो भारत के बीचों बीच से होकर गुजरती है। और साढ़े तेईस डिग्री नीचे ये क्या है? तो मकर रेखा है, दोनों ध्यान रखें। निम्नलिखित में से कौन से जिले में सिंदूर फैक्ट्री स्थित है? तो सिंदूर फैक्ट्री कहाँ पर स्थित है? बहुत ही सिंपल है, लखीसराय में है। गांधी सागर बांध निम्न में से किसका हिस्सा है? तो दोस्तों गांधी सागर बांध ये इस, इस, किसका हिस्सा है? तो चंबल परियोजना का हिस्सा है। बाकी कोसी परियोजना कोसी नदी पर है, दामोदर घाटी परियोजना दामोदर नदी पर है, भाखड़ा नांगल परियोजना सतलज नदी पर है। 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में लिंगानुपात क्या है? और देखिए अभी तक आप लोगों ने सेशन को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से आप सभी सेशन को लाइक करें। तो यहाँ पर सैंतालीस का आंसर क्या हो जाएगा? 943। और बिहार में पूछे तो 918 है। उपसौर की स्थिति कब बनती है? और देखिए जितने भी नए अभ्यर्थी हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस वीडियो के बाद हम लोग आगे क्या करेंगे, 2010 से 2023 तक में जितने भी साइंस के प्रश्न पूछे गए हैं सभी को कवर करेंगे, इकोनॉमिक्स के प्रश्नों को कवर करेंगे और साथ में हिंदी व्याकरण भी। तो उपसौर की स्थिति कब बनती है? याद रखिएगा 3 जनवरी को। और एक होता है अपसौर, तो अपसौर की स्थिति बनती है 4 जुलाई को, दोनों ध्यान रखें।
निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? तो कर्क रेखा के उत्तर में कौन सा राज्य स्थित है? तो याद रखिएगा ये है बिहार। उड़ीसा तो होगा नहीं, ना मिजोरम ना झारखंड, आंसर होगा बिहार, याद रखिएगा। हरित क्रांति के जनक कौन है? तो यहाँ पर विश्व में पूछा जा रहा है तो हरित क्रांति के जनक है नॉर्मन बोरलॉग। और भारत में हरित क्रांति के जनक पूछे तो कौन है? M S Swaminathan. श्वेत क्रांति के जनक कौन है? वर्गीज कुरियन। 2001 से 2011 के दशक में भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर है? तो सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर किसमें है? याद रखिएगा मेघालय, 2001 से 2011 में पूछा जा रहा है। और सबसे कम पूछे तो नागालैंड, यहाँ पर वृद्धि दर जो है जनसंख्या वृद्धि दर ऋणात्मक रही है, लगभग जीरो दशमलव छः प्रतिशत, माइनस जीरो दशमलव छः प्रतिशत। निम्नलिखित देशों में से किसके साथ भारत का सबसे लंबा स्थल सीमा है? तो बहुत ही सिंपल है, बांग्लादेश के साथ है और सबसे कम अफगानिस्तान। ऊपरी वायुमंडल की ऊपरी परत किसके कारण कम हो रही है? तो दोस्तों ये हो रही है क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण, यानी सी एफ सी के कारण, ध्यान रखेंगे। महाराष्ट्र में पश्चिमी घाट किस नाम से जानी जाती है? तो याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। महाराष्ट्र में पश्चिमी घाट जो है सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। नीलगिरी की बात करें तो इसकी सबसे ऊंची चोटी है दोदा बेटा। निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसमें बुशमैन पाए जाते हैं? और देखिए कमेंट करके आप सभी को अपना अपना स्कोर जरूर बताना है, बिल्कुल ईमानदारी पूर्वक। तो बुशमैन पाए जाते हैं, याद रखिएगा, कालाहारी मरुस्थल में। विश्व प्रसिद्ध लानोस घास स्थल ये किस महाद्वीप में स्थित है? अगर देश पूछ लिया जाए तो आंसर होगा कोलंबिया और वेनेजुएला। किस महाद्वीप में स्थित है? तो याद रखिएगा ये है दक्षिण अमेरिका और देश कोलंबिया और वेनेजुएला। भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया? चलिए आंसर कीजिए संतावन के लिए।
तो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम ये लागू किया गया 1972 में और प्रोजेक्ट टाइगर पूछे 1973 में और पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पूछे तो 1986। सभी को ध्यान रखें। क्षोभ मंडल की ऊंचाई कितनी है? तो क्षोभ मंडल वायुमंडल की सबसे पहली परत है और इसकी ऊंचाई है 18 किलोमीटर। गन्ना का सर्वाधिक उत्पादक देश कौन सा है? तो गन्ना का सर्वाधिक उत्पादक देश की बात करें तो ब्राजील है और भारत में सबसे अधिक पूछे तो कौन सा है? उत्तर प्रदेश राज्य। चाय का सर्वाधिक उत्पादक देश कौन है? तो चाय का सर्वाधिक उत्पादक देश है चाइना और भारत जो है इसमें दूसरे स्थान पर आता है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही और जो बचे क्वेश्चंस है उसको हम लोग पार्ट टू में कवर करेंगे। ये पार्ट वन था। तो तब तक के लिए जय हिंद।